एक अमीर वपारी अपने वपार दे संबंध विच किते बाहर जा रहा सी। उसदी बैल गड़ी एक दर्या दे किनारे दोड़ी जा रही सी जद अचानक उसनु एक जोरदार चटका लगा अते उसदी बैल गड़ी रुख गई। उसने हेठा के देख्या कि उसदा एक बैल द आखरकार उसने सोचिया, मैंनू अपने इस बैलनू इत्थे ही छड के जाना पवेगा, नहीं ता मैं अपने टिकाने ते पहुंचन विच लेठ हो जावांगा, सो उसने अपने उस बैल तो बगेर ही अपनी यात्रा शुरू कर दिती। बैलनू अपने मालिक दे इस वर्ताव ते बहुत दुख हो रहा सी। उसनू उमीद सी कि इस मुसीबत समय उस्दा मालिक उस्दा साख देवेगा पर जद उसने उसनू इस तरह जानद्या देख्या ता उसनू बहुत निराशा होई। उसनू ओ दिन यादा रहे सन जद ओ पूरी शर्दानाल अपने मालिक दी सेवा कर्या करदा सी। हुण जद ओ मुसीबत विच सी ता उस्दा मालिक उसनू मरनली उत्थे छड के तुर गया सी। बैल ने दलदल विच्चो बाहर आउंड ली पूरे जोर्नाल एक होर हमला मारया अते इस वार ओ सफल हो गया। पर हुणो अपने उस सवार थी मालिक कोल वापस नहीं जाना चाहुंदा सी। सो ओ उस सथान ते ही रहन लगपया। बैल दर्यादा सवच पाणी पीनदा अते जंगल विच्चो हरा ताजा काचर दा रहिनदा। इस तरह जल्दी ही ओ इनना तकड़ा हो गया कि उस दा रंबना शेर दी गर्जवां लगण लगण लगपया। ए अवाज इननी उच्ची हुन्दी सी कि ए सारे जंगल विच्च सुनी जा सकदी सी। उस ही जंगल विच्च एक शेर रहिनदा सी। एक दिन उसनु प्यास लगई अते ओ पाणी पीनली दर्यादे किनारे ते पहुंच गया। अचानक उसने बैल दी जोरदार बढ़क सुनी ते उसनु बहुत कबरा महिसूस होन लगी। अपनी जाननु खत्रा महिसूस करदा होया ओ तुरंत अपनी गुफावल दोड़ गया अते इथे पहुंच दे ही उसने अपने मंत्री गिद्दर नु बुला लेया। गिद्दर दे पुच्छन ते शेर ने कुछ ची जगदे होय अपने डर दा कारण दस्या ते शेतान गिद्दर जल्दी ही ए पता लगाउन विच सफल हो गया कि ओ गर्ज किसे होर जानवर्दी नहीं, सगो एक मोटे तकडे बैल दी सी। अपनी तेज बुद्धी दी वर्तो कर दिया उसने शेर नु दस्या कि ओ शिवजी महाराज दा बैल है अते इसनू उ उन शेर अपना बहुता समा बैल दी संगत विच बिताउन लगा। हौली, हौली शेर बैल तो इन्ना परबावित हो गया कि उस दी सोच तार्मिक हो गई अते उसने जानवरानू मारना वी बंद कर दिता। सब्तो वड़िगाल ए होई कि ओ अपनी परजावल वी काटते आं लग पया जिस कारण जंगल दे सारे जानवर बेचैनी महिसस करन लगे। उस दे इस वरतावने उस दे मंत्रियानू वी चिंतत कर दिता ते गिदढ इस समस्यानू हल करन बारे सोचर लगा। हौण गिदढ ने शेर दे कान परने शुरु कर दिते। उसने शेर नू केहा कि बैल उसनु मार के खुद जंगल दा राजा बढ़ना चाहुंदा है। दुजे पासे उसने बैल नु केहा कि शेर उसनु मार के उस्ता मास जंगल दे जानवरा विच बढ़ना चाहुंदा है। इस तरह पड़कार्ट विचले आके उसने बैल तो शेर ते हमला करवा दिता। शेर इस गल्ले पहला ही त्यार सी। ओवी पूरे जोर नाल बैल ते टुटपया। काफी लम्मी लड़ाई तो बाद शेर ने बैल नू मार दिता। इस तरह उना दी दोस्ती दा अंथ हो गया। बैल नू मार नतो बाद उदास अते निराश शेर उना खुशी परे दिना बारे सोच दा जो उसने अपने मितर बैल नाल बिताय सान। पर गिद्दर ने उस दे मन विच शाखी इनना पैदाकार दिता सी कि ओ बैल नू इक गदार समझन लग प्या सी। किसे गदार नू ओ अपनी सल्तनत विच राखी किवे सकदा सी। शेर गिद्दर नू अपना मुख मंत्री थाप के पहला वांग ही राज करन लगा। गिद्दर दी पूरी चडाई सी। सिट्टा सवार्थी सलाकारां तो बच्चो।